हेलो दोस्तों आज अब हम लोग स्टार्ट कर दें चैप्र नमबर एट जो कि बातनी बातनी का इसा है चल्द यूनिट आफ लाइफ और जिसमें हम लोग बात करेंगे कि सबसे पहले कुछ इंपोर्टेंट पॉइंट के बारें डिसकस कर लेते हैं जो कि यह जैकरी जैंक्सन डिस्कवर्ड माइक्रोस्कोप जैकरी जैंक्सन साइंटिस्ट थे जैकरी जैंसन उनने क्या को जाता है फिर 1665 में ड्रावबाट हुक तोला सब्सक्राइब कर देखा जाल लाता फिर उसके कारीब करीब सौ साल के बाद सकारा के बाद में वाल्ट में इंटारıldि welfare निविंग से जह की सब्सक्राइब कर लिए कि इसके बाद आरे मैं बियुम ग्राव्टों कर लीके लिए इस अर्भीशार्जिंगर दनेविक्तों देमेंck बश्च्रिष्ट नॉल फरसकर नॉल एंड रशकह नने डिस्कवर किया था इलेक्टार माइक्रोइसकोप को नियुक्त बचाथ में 2018 मिय्थिये यस मैल्थियस लिडर जेर मन बोटनीष थे और प्लांट सेल फोजा था प्लांट सेल्क हो जा था उसके बाद 18 तो 18 तो उन्तारीस करीब करें साथ ही में लोग उन्हें खो जा था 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 जो कि एनिमल सेल्क हो जाते इनिमल सेल को देखा था और उन्हों नों बताया था कि जो सेल्क के ऊपर कबरिंग नहीं होती है थिन आउटर लेयर आप सेल्क होती है आज हम लोग उसको प्लाज्म मेंब्रेन के नाम से जानते हैं और फिर अठारा सब्सक्राइब देख रुडाल्फ विर्चो ने पहली बार इस परस्ट एक्स्प् इन के अठारा सुन तास के में लिए गोल जी बोडी ये गोल जी कॉंप्लेक्स को खो जाता है उनीच सो त्रपन में जार्ज पहला डिज़ ड्राइबर स्विंक डिस्कवरी किये थे यह थी हमारे कुछ बेसिक्स पॉइंट और अब हम लोग बात करते हैं चैप्टर के बार अब आपने अपने चार दरप देखते हैं तो उसमें लीविंग और नॉन दोनों चीज़ दिखा देती है कि जब आप उसे देख चकीत हो जाते हैं और अपने आप से पूछते हैं कि क्या चीज़ चाहिए जो लीविंग जीवित बनाए रखता है और क्या चीज़ जीवित बनाए रखता है अचेतना इन इनिमिट मतलब होता है अचेतना ठीक है इन इनिमिट मतलब होता है अचेतन और हमें मिलता है कि प्रजेंस अब बेसिक उनिट आफ लाइफ जो कि है सेल इन आल लिविंग और लिविंग और लिविंग और कंपोज्ट आप सेल सभी और अर्गनिजम सेल के बने होते हैं कुछ हर कंपोज्ट आफ सिंगल सेल और काल्ड यूनिसलर जो कि कुछ जो इंदी एक सिंगल सेल के बने होते हैं जब कि अधर लाइक हमारे जैसे अस लाइकस कंपोज्ट आप मेनी सेल काल्ड मल्टिसलर और इंजम यह होते हैं जो नंबर वन इंडिपेंदेंट इजिस्टें मतलब बिना किसी सारे कि रहे हैं और परफॉर्म अधा इसेंसिल फंक्शन अप सारे काम होते हैं खुद एक सेल प्रफॉर्म करें वह यूनिजलर होती है एनिटिंग लेस देन कंप्लेट स्ट्रक्चर आप चल्ड नौ इंसर इंडिपेंडेंट लिविंग हैंस सेल असलीज्ट फंडमेंटल स्ट्रक्चलल और फंडमेंटल यूनिट आप लिविंग और इसलिए चल्को का जाता है फंडमेंटल स्ट्रक्चल फंट्रफिंग और जमिसका चल्ड इन्टोनीवन हैं साइंट्रिक्स का नाम है एंट्रॉन लीवन हाउक इसको मिंगोल मंत करेंड़ ना फस्ट तसवा प्रस्ट सा इंडिस्क्राइब लाइब सेल और रवह बर सेल थेयरी के लोगों ने दिया है होनी मिसली स्लेटन थे अंधी थे अकड़ी उडागरे बस्कारी में देने शोर अधारा कानध तो हमेश खैसे बताते ने प्लांट को कि व मैंcado सब्सक्दमाइ मुनक जो कि ważne देखकेました everything should प्लांट की टीशू को बनाते हैं एंड अबाउट सेम टाइं थियोडर स्वान साथी साथ में थियोडर स्वान 1849 जो की ब्रेटी जो लोविस इननों इस्टिडिक डिफरेंट टाइप अप एनिमल एंड रिपोर्ट इनिमल एंड इन रिपोर्टे दाइंटर सेल हैड थीन आउटर तीन आउटर लेयर विच इस तूड आज उसको हम जानके प्लाज मेंब्रेट नहीं यह अल्सू कॉंक्लिड़ेट बेस्ट ऑन दे स्टेडिज अब डिस्टूर्ट इस्टूर्ट इस्टूर्ट के अद्दिन के नुसार बता त्रिस इसारे प्लांट अन्यमल जो कि सेल से बने होते हैं और उसके प्रोडक्ट सेल याफ इसके प्रोडइक से यह होते हैं जो कि लोग पढ़ाएंगे उसमें इस्ट्रक्शल और्गनाइजिसन चेप्टर नंबर साथ इसके पहले वाली चेप्टर में पढ़ते हैं स्लिटन स्वान टूगेतर फॉर्मुलेड रसल्थेओर स्लिटन स्वान ने एक साथ में एक सल्थेओरी दिया जो कि उन्हें ने कर पाई की नहीं सल कैसे बनती है रूडल्फ विर्चौ अटारह सो पच्पर ने पहली बार एक्स्ट्रेइन किया था कि सेल डिवाइड इन सेल में विवाज होती और नई सल्थेओर बनती है अपने पहले हुआ ही इस को याद कर लिना बूचे ने दिया था और जोडल्फ विर्चौ ने दिया था वह घ्यां पूचेगा और नौन डुझे सारी आप्संगे इसम में कई सारे आप्संदीयरेंगे उसमें दिल्द यह भी होगा आपका 1855 इस पर ठीक और एक बात और ध्यान रखें कोई भी अप्षन को बना जाए जाते हैं जो कि सही अंतर होता है वो तारे अप्षन से अलग होता है जैसे इसमें संदी आठारा सो पच्पन इसके करीब इस तरीके एक अप्षन होगा आपका अप्षन होगा आपका उनी सो पच्पन उनी इस तैप के अप्षन देये जाते हैं जो कि आप पकर सहें बिल्कुल अरीब करिप के अपस्थ नहीं दिया जाते हैं इसलिए यह चीज द्यान में रखना है और आगे देखते हुनोंने फिर प्रोड़क्ट अब देखते हैं अब देखते हैं अब इसको अभी थोड़े